दुनिया भर के कई देशों में चल रहे चीन के कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट वन बेल्ट वन रोड को लेकर अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने चिंता जताई है। पोम्पियो ने कहा कि चीन का यह प्रोजेक्ट इन देशों के किए आर्थिक सहयोग कम और खतरा ज्यादा इन देशों के लिए। पोम्पियो ने कहा कि ओबीओआर समेत दुनिया भर में चल रही चीन की परियोजनाओं में राष्ट्रीय सुरक्षा के तत्व शामिल हैं। आपको बता दें कि ओबीओआर को बेल्ट एंड रोड पहल के नाम से भी जाना जाता है। यह अरबों डॉलर की परियोजना है जो एशियाई देशों, अफ्रीका, चीन और यूरोप के बीच संपर्क और सहयोग को बेहतर बनाने पर केंद्रित है। गुरुवार को वॉशिंगटन में पोम्पियो ने कहा कि अमेरिका उसके दोस्तों और सहयोगियों की सुरक्षा के लिए चीन खतरा पैदा कर रहा है। उन्होंने नेशनल रिव्यू इंस्टीट्यूट के 2019 आइडिया समिट में रिच लॉरी के साथ बातचीत में कहा कि वो दक्षिण चीन सागर में इसलिए नहीं जा रहे हैं कि वो नौवहन की स्वतंत्रता चाहते हैं। इसी तरह दुनिया भर में बंदरगाहों के निर्माण के उनके प्रयास इसलिए नहीं कि वो अच्छे जहाज निर्माता और जलमार्गों के प्रबंधक बनना चाहते हैं, बल्कि उनमें से हर काम में राष्ट्रीय सुरक्षा का तत्व छिपा है।